नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका पी एन स्पोर्ट्स में। तो आज मैं आपके साथ एक बड़े मुद्दे पे बात करना चाह रहा हूँ, जहाँ पे कुछ ही घंटे पहले एक बड़ी अपडेट आई है और रेसलिंग के फील्ड से, यानी कि स्पोर्ट्स जगत की एक ऐसी खबर जो सबको जो है वो थोड़ा सा एम्बेरसिंग लगती है जब हम अपनी खिलाड़ियों को इस तरह से इमोशनल होते हुए देखते हैं और सड़कों से लेकर और press conferences में इस तरह के इमोशनल स्टेटमेंट जब आते हैं। कुछ ही घंटे पहले मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि साक्षी मलिक, जो कि एक बड़ा प्रचलित नाम, रिनोन्ड रेसलर जो है वो इंडिया की, जो कि समर ओलंपिक में ब्रॉन्ज लेके आ चुकी हैं, पिछले 2022 जो कॉमनवेल्थ गेम्स थे गोल्ड मेडल वहाँ पे लेके आई हैं और एशियन चैम्पियनशिप में भी कई मेडल भारत को दिए हैं। विश्व पटल पे इस तरह का अपना स्थान रखने वाली और साथ साथ पद्मश्री के साथ साथ खेलों के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान अगर हम देखें तो ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से भी नवाजी गई साक्षी मलिक द्वारा एक बड़ा स्टेटमेंट और इमोशनल स्टेटमेंट, मैं सबसे पहले इसको जोर दे रहा हूँ कि press conference करके एक इमोशनल स्टेटमेंट उन्होंने दिया कि I quit, यानी कि मैं अब अलविदा कह रही हूँ रेसलिंग को। और उनके हाथ में रेसलिंग के जो शूज़ रहते हैं, जिनको स्टड्स जो बेसिकली रहते हैं, उन स्टड्स को पकड़ के उन्होंने कहा है कि अब जो ये रेसलिंग है वो बस मेरे लिए, अब इसके बाद जो है मैं रेसलिंग नहीं करूँगी। सब सारे फैंस को, सारे लोगों को उन्होंने धन्यवाद कहा है, देश के सारे उन तमाम लोगों को जिन्होंने उनको सपोर्ट किया है पिछले कुछ समय से, जो बुरा दौर उन रेसलर्स ने देखा है भारत में। मैं आपको पूरी उसकी जो एक तरह से हैरारकी रही है या जो सारे जो यहाँ पे किस तरह से हैपन किया है ये सारी चीज़ें, उन सब चीज़ों के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं, मैं आपको बताता हूँ कि रेसलिंग के फील्ड में, यानी कि जो कि सबसे बड़ी गवर्निंग बॉडी WFI, जो वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ इंडिया है, उसमें तमाम तरह की जो है वो विवाद होते आए हैं। पिछले कुछ समय से, एक साल से आप मान के चलिए कि रेसलर्स लगातार जो हैं वो WFI के प्रेसिडेंट जो कि बृजभूषण शरण सिंह जैसे बड़े पॉलिटिशियन और बड़ा जो एक नाम है यूपी के अंदर, उनके उन उनके ऊपर उन्होंने तमाम तरह के एलिगेशन लगाए थे और वो एलिगेशन सेक्सुअल हैरेसमेंट से लेकर उनकी मनमानी और कई तरह की चीज़ों को लेके थे। वो सिद्ध तो नहीं हुए, ना किसी तरह का उन पे किसी तरह का एक्शन लिया गया था, लेकिन कहीं ना कहीं जो रेसलर्स ने उस वक्त अपनी बात रखी थी और सड़क पे आने के बाद 40-50 दिन तक इस तरह से सड़कों पे होने के बाद और उस तरह जब उनको वहाँ से घसीट के निकाला गया था, वो भी अपने आप में उस तरह उस तरह की चीज़ जो है, उस तरह के दृश्य देखते हुए एम्बेरसिंग लगते थे। लेकिन आज जो इमोशनल एक स्टेटमेंट यहाँ से आया है, उसने कहीं ना कहीं और ज़्यादा जो है वो झकझोर दिया है लोगों को। पहली बार नहीं है कि WFI में ही ऐसा हुआ है, बल्कि इससे पहले कई ऐसी फेडरेशंस हैं, चाहे हॉकी इंडिया को आप देख लें, जो पहले हॉकी फेडरेशन ऑफ इंडिया कहलाती थी, वो बाद में हॉकी इंडिया में कन्वर्ट हुई। फीफा ने टेम्परेली सस्पेंड किया, मैंने आपको पहले भी उसके बारे में जिक्र किया था। तो वहाँ पे आपने देखा था कि किस तरह से फीफा ने जब सस्पेंड किया कि भैया आप मनमानी तरीके से कुछ ही चुनिंदा लोग हैं जो कि लगातार जो है वो फेडरेशंस में बने हुए हैं, चीफ के पद पे या प्रेसिडेंट के पद पे और अन्य तरह के पदों पे, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं वो फीफा के द्वारा जो सेन लगाई गई थी उससे फुटबॉल में कहीं ना कहीं थोड़ा सा तो निखार आया है, कहीं ना कहीं कुछ फ़ायदे हुए हैं।
WFI को लेके भी इस तरह के पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के लिए के ख़िलाफ़ जो है वो इस बार भी जो एथलीट हैं, जो रेसलर्स हैं, वो सड़क पे उतरे थे। लेकिन बहुत सारी चीज़ें थी जब जब गवर्नमेंट ने कहा कि भाई हम कुछ टाइम हमें दे दो, हम आपको जो है वो जल्दी शॉर्ट आउट करके इसको देंगे। और उसके बाद ये चीज़ ज़रूर हो गई थी कि भाई अब जो है नए WFI के इलेक्शंस कराए जाएंगे। और बृजभूषण शरण सिंह उस समय भी लगातार बने हुए थे अपने पद पे। हालांकि उसके बाद जो है वो अब जो है वो WFI की election में जो है वो बृजभूषण शरण सिंह नहीं जो है वो पार्ट ले रहे थे। लेकिन आज जो रिज़ल्ट आया, अब जब बात यह है कि जब वो पार्ट ही नहीं ले रहे, नहीं ले रहे थे या वो जीते नहीं, तो क्यों फिर Sakshi Malik और अन्य रेसलर्स ने इस तरह की चीज़ें करी। अब वहाँ पे इंसिडेंट इस तरह की चीज़ हुई कि जहाँ पे संजय सिंह जो है वो एक ऐसा नाम रेसलिंग की दुनिया में था जो पी के जो फिशन है वहाँ पे जो है वो लगातार वो वाइस प्रेसिडेंट की कुर्सी पे बने हुए थे और वहाँ से वो WFI President का इस बार चुनाव लड़े, जहाँ उन्होंने अनीता शेरन जो कि एक पुरानी कॉमनवेल्थ की जो मेडलिस्ट रही हैं उनको जो है वो उन्होंने 40 वोट 40 वोट इन्हें मिले और 7 वोट जो है उन्हें मिले और बड़े मार्जिन से हराते हुए संजय सिंह जो है WFI के नए प्रेसिडेंट हो गए। अब यहाँ पे क्या प्रॉब्लम थी? प्रॉब्लम यही थी कि Sakshi Malik ने अपने स्टेटमेंट में, उस इमोशनल स्टेटमेंट में ये कहा है कि जो बृजभूषण शरण सिंह हैं उनके एक तरह से राइट हैंड के रूप में ही संजय सिंह हमेशा से काम करते आए हैं और कहीं ना कहीं वे उनके बिजनेस पार्टनर भी हैं और कहीं ना कहीं उनका इन्फ्लुएंस हमेशा जो है वो बृजभूषण शरण जो है वो हमेशा से जो है वो संजय सिंह पे नज़र आया है। तो ये उन्होंने एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम उन्होंने वहाँ पे कही है कि भाई जब चीज़ें इसी तरह से फिर मोल्ड करके वापस वही चीज़ें होने वाली हैं तो अब हम जो है रेसलिंग नहीं करना चाह रहे हैं, यानी कि अब हम उसका पार्ट नहीं होना चाहते। उसके बाद इस press conference में उनके साथ अगर आप देखें तो विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया जैसे बड़े नाम भी थे। वहाँ उन दोनों ने भी अपने फ्यूचर को लेके कोई क्लैरिटी नहीं दी, यानी कि कहीं ना कहीं उन्होंने भी ये जताया कि हमारा भी जो फ्यूचर है वो अधर में ही है। तो Sakshi Malik ने लेकिन साफ-साफ ये इमोशनल स्टेटमेंट दिया कि मैं अब जो है अलविदा कह रही हूँ रेसलिंग में, क्योंकि इसी तरह की से चीज़ें अगर फेडरेशन में चलनी है तो अब हमसे जो है वो आगे हम अपने कंट्री को सर्व नहीं कर पाएंगे। अब बात ये आती है कि सही और गलत की बात नहीं है, क्योंकि जो एलिगेशन थे वो सिद्ध तो नहीं हुए, लेकिन कहीं ना कहीं जो तरीका था, जो गवर्नमेंट को जिस तरह से डील कर सकते थे या फेडरेशन जिस तरह से डील कर सकता था, वो उस तरह से जो रेसलर हैं उनको डील नहीं किया गया। और ये नौबत आज आ गई, जो 40 दिन के लिए वो रोड पे बैठे थे उसका रिफ्लेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिला कि वो जब उन्हें लगा कि भाई कहीं ना कहीं जो चीज़ें हम कह रहे थे, जो एलिगेशन हम लगा रहे थे, उनको तो सिरे से नकारा ही गया, उस पर किसी तरह के एक्शन नहीं लिए गए। लेकिन साथ ही साथ अब नए सिरे से जो एक लीगल एक्शन के द्वारा election जो कराए जा रहे हैं, वहाँ भी उस बंदे को इलेक्ट किया गया जो कि ऑलरेडी वहाँ पे इन्फ्लुएंस होने वाले हैं, पुराने जो लोग हैं जिनको पे एलिगेशन लगे हैं उनसे। तो वही एक तरह की एक सेटिस्फेक्शन जो है वो वहाँ पे नहीं मिल पाया इस election के बाद भी रेसलर्स को। तो यहाँ पे जो है इस तरह की चीज़ वहाँ पे निकल के आई। तो मेरे समझ से तो ये एक तरीका जो होना चाहिए था, अगर बात भी की जाती तो शायद थोड़े बेहतर तरीके से की जाती, की जा सकती थी एक सही डिस्कशन के द्वारा, और कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसा उपाय निकाला जा सकता था जहाँ पे रेसलर्स जो है वो इस तरह से एटलीस्ट रोड पे या आपको इस तरह से प्रेस press conference में इमोशनल होते हुए अपने जूतों के साथ जो है वो वहाँ पे नहीं दिखते और वो जो है वहाँ पे अलविदा नहीं कहते। तो आप इस मुद्दे को लगातार फॉलो कर रहे हैं या कोई आपका एनालिसिस इसको लेके है तो आप ज़रूर हमसे सजेशन बॉक्स में जो है वो कमेंट बॉक्स में हमको सजेशन दे सकते हैं अपना। तो फ़िलहाल के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।